So hello everyone, welcome back to my channel Achiever Education. आज हम लोग देखने वाले हैं बच्चों की class 10th Hindi Bihar_Board के लिए most VVI important objective questions part 21 लेकर आए हैं। वो सभी पार्ट आप नहीं देखें तो पहले वो देख लीजिए, इसका प्लेलिस्ट है, प्लेलिस्ट में बना हुआ है सभी का, ठीक है, वो सभी आप देख लें, उसके बाद पार्ट नंबर 21 देखें, ठीक है। तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को शुरू से लेकर अंतिम तक देखें, बीच में स्किप बच्चों ना करें, ठीक है। तो आइए हम लोग शुरुआत करते हैं। ये जो क्वेश्चंस है ना, ये 2022 बोर्ड एग्जाम्स में अगले साल बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है दोस्तों, इससे बाहर क्वेश्चंस आएगा नहीं, यही सब क्वेश्चंस आएगा। हम लोग 25 सेट देखेंगे, ठीक है, और 250 ऑब्जेक्टिव दोस्तों, और ज़रूरत पड़ा तो और ऑब्जेक्टिव हम लोग लाएंगे, ठीक है। तो आइए हम लोग शुरुआत करते हैं। तो पहला नंबर क्वेश्चंस क्या लिखा गया है, देखिए पहला नंबर क्वेश्चंस यही है कि कौन सी रचना, ठीक है, कौन सी रचना हजारी प्रसाद द्विवेदी की नहीं है। ये चार ऑप्शन है ना, इसमें कौन सी रचना जो हजारी प्रसाद द्विवेदी की नहीं है, तो माटी की मूर्तें, ठीक है, माटी की मूर्तें ये हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की नहीं है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। दूसरा नंबर क्वेश्चंस में क्या लिखा गया है बच्चों, दूसरा नंबर क्वेश्चंस में यही लिखा गया है कि द्विवेदी जी, ठीक है, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी निर्लज्ज अपराधी किसे कहा है? कौन सा अपराधी? निर्लज्ज अपराधी कौन? द्विवेदी जी किसे कहा है? तो नाखून को कहा है, ठीक है। दूसरा का सही उत्तर क्या हो जाएगा? ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा, नाखून हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। तीसरा नंबर क्वेश्चंस क्या लिखा गया है, देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चंस यही है कि मराठी भाषा की लिपि कौन सी है, ठीक है, मराठी भाषा की लिपि कौन सी है? तो तीसरा का सही उत्तर क्या हो जाएगा? देवनागरी है। कौन सा है देश दोस्तों? देवनागरी जो है ना, वही मराठी लिपि की भाषा है, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। चौथा नंबर क्वेश्चंस, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे थे कि भैया इसका PDF कहाँ से डाउनलोड करें, ठीक है। तो आपको सर्च करना होगा दोस्तों, क्या सर्च करना होगा? Achiever Education, जो आप स्क्रीन पर देख ही रहे होंगे, ठीक है, आपको यही सर्च करना है। गूगल क्रोम ब्राउजर आप कहीं भी सर्च कर सकते हो Achiever Education, वहाँ पर इसका वेबसाइट ओपन होगा, ठीक है, W W dot the Achiever Education dot com करके इसका वेबसाइट है, वहाँ पर आप क्लिक कीजिएगा तो वेबसाइट ओपन हो जाएगा, ठीक है। ओपन होने के बाद, खुलने के बाद आपको क्लास 10th में जाना है। क्लास 10th के बाद आपको वहाँ पर ऑब्जेक्टिव आएगा, सब्जेक्टिव आएगा, Notes आएगा, मॉडल पेपर, ये सभी तमाम चीज़ें आएगा दोस्तों। तो आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में जाना है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में जाने के बाद आपको हिंदी में चले जाना है, ठीक है। अभी हम लोग class 10th subject Hindi objective पढ़ रहे हैं तो उसी में जाना है, ठीक है। और आप सब्जेक्टिव क्वेश्चन जाइए और अनदर सब्जेक्ट में जाइए, वो सभी चीज़ कंटेंट डेली के बेसिस पर अपलोड किया जा रहा है बच्चों, ठीक है। तो यही आपको सर्च करना है PDF लेने के लिए। चलिए हम लोग चौथे क्वेश्चंस में आए थे। चौथा नंबर क्वेश्चंस क्या लिखा गया है देखिए, सिद्धम क्या है, क्या लिखा गया है, सिद्धम क्या है। चौथा चौथा का सही उत्तर क्या हो जाएगा, डी नंबर, एक प्रकार की लिपि है, एक प्रकार की लिपि है सिद्धम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पांचवा नंबर क्वेश्चंस में क्या लिखा गया है, जिंदगी और जोंक किसकी कहानी है, जिंदगी और जोंक किसकी कहानी है। तो पांचवा का सही उत्तर क्या हो जाएगा, अमरकांत जी की है जिंदगी और जोंक, यही कहानी है, ठीक है। छठा नंबर क्वेश्चंस देखिए दोस्तों क्या लिखा गया है, छठा नंबर क्वेश्चंस, बहादुर का पूरा नाम क्या था, बहादुर का पूरा नाम क्या था, तो बहादुर का पूरा नाम दिल बहादुर था, ठीक है। छठा का सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों, दिल बहादुर, ठीक है। तो ये सब जो क्वेश्चंस है ना आपके लिटरेचर बुक और ग्रामर पोर्शन दोनों को मिलाकर बनाया गया है दोस्तों। ये सब क्वेश्चंस बहुत अच्छे क्वेश्चंस है, यही सब क्वेश्चंस आएगा। पिछले 12-15 वर्षों में ये सब क्वेश्चंस बहुत बार पूछे गए, एनालाइज किया गया और बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं न्यू क्वेश्चंस है दोस्तों। तो यही सब क्वेश्चंस आएगा, आप आराम से वीडियो देखते रहिए निफिकिर होकर दोस्तों, इसे बाहर क्वेश्चंस आएगा ही नहीं, ठीक है। वो तमाम वीडियो जो प्लेलिस्ट में है वो सभी आपको देखना है, तभी आप 90 प्लस नंबर ऑल सब्जेक्ट में आप लाइएगा दोस्तों, ठीक है। टॉप करना है दोस्तों, ठीक है। सतवां नंबर क्वेश्चंस क्या लिखा गया है देखिए, सभ्यता का हर स्तर क्या नहीं होता, सभ्यता का हर स्तर क्या नहीं होता। तो सतवां का सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों, सी नंबर हो जाएगा, वर्ग युद्ध हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वर्ग युद्ध, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन आठवां नंबर क्वेश्चंस में क्या लिखा गया है देखिए, साहित्य सापेक्ष रूप में क्या होता है, साहित्य सापेक्ष रूप में क्या होता है। तो आठवां का सही उत्तर क्या नंबर, डी नंबर हो जाएगा, स्वाधीन हो जाएगा, ठीक है। आठवां का सही उत्तर स्वाधीन हो जाएगा दोस्तों। तो आप लोग ना दोस्तों टेलीग्राम से भी जुड़ जाइए, ठीक है। वहाँ आपको क्या फ़ायदा मिलेगा, वहाँ आपको हर एक प्रकार का परीक्षा से जानकारी, updates, news, most VVI, objective, subjective, PDF questions, ठीक है, model paper, website link, app link use होते रहता है, क्वेश्चन आंसर हर एक प्रकार के अपडेट्स मिलते रहते हैं दोस्तों, ठीक है। तो आपको टेलीग्राम पर सर्च करना होगा Achiever Education, आपके फ़ोन में टेलीग्राम है तो, तो आप आसानी से सर्च कर लेंगे और आप ज्वाइन भी हो जाइएगा, ठीक है। नहीं है तो आपको प्ले स्टोर पर सर्च करना होगा Achiever Education, वहाँ से आपको सर्च करके बाद आप ज्वाइन हो जाइए अवश्य दोस्तों अभी, ठीक है। नौवां नंबर क्वेश्चंस क्या लिखा गया है देखिए, पंडित बिरजू महाराज की गुरुवाइन कौन थी, ठीक है। पंडित बिरजू महाराज की गुरुवाइन जो थी, नौवां का सही उत्तर क्या हो जाएगा, उनकी माँ ही थी जो ना गुरुवाइन थी सिखाने वाली, ठीक है। दसवां नंबर क्वेश्चंस, ये लास्ट क्वेश्चन है, दस क्वेश्चंस का सेट रहता है जो कि ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है। शंभू महाराज बिरजू महाराज के कौन थे, ठीक है, कौन लगते थे शंभू महाराज बिरजू महाराज के, तो दसवां का सही उत्तर क्या हो जाएगा, डी नंबर, चाचा लगते थे, ठीक है, अंकल लगते थे दोस्तों, ठीक है।
दसवां का सही उत्तर डी नंबर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो इसका ऐप लेने के लिए दोस्तों Achiever Education का एप्लीकेशन ऐप भी है जो को आपको प्ले स्टोर पर मिलेगा, ठीक है। आपको प्ले स्टोर पर Search करना होगा Achiever Education, वहाँ से आप लोग ऐप को डाउनलोड कर लीजिए दोस्तों, आराम से फ्री ऑफ कॉस्ट में आप स्टडी करिए। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, ठीक है। आज और एक बात है दोस्तों, सी आंसर्स में आप क्लिक कीजिएगा ना तो सभी का आंसर देखिए मिल जाएगा, ठीक है। वीडियो को एक बार आप आराम से देखिए और 4 से 5 बार इसका PDF लेके आप पढ़िए दोस्तों, ठीक है। और अपने से खुद मारिए, 10 क्वेश्चंस लिख लीजिए, 10 का ऑप्शन कौन सा ए होगा बी होगा, वैसे करके आपको बनाना है। उसके बाद आप सी आंसर्स इसीलिए दिया गया है दोस्तों, सी आंसर्स में आप क्लिक कीजिएगा, सभी का आंसर भी मालूम हो जाएगा और आसानी से आप प्राप्त कर लेंगे कि मेरा अंक कितना है, 10 में से 10 हम मारते हैं कि नहीं, 10 में से 10 सही होता है कि नहीं दोस्तों, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। तो कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बतलाइए। फिर मिलते हैं आपसे अगले वाले वीडियो में दोस्तों।